भारत के पोर्व कप्तान सौरफ गांगुली ने कहा कि दक्षिन अफ्रीका के खलाब आगामी टी-20 श्रंखला के लिए उन्हें MS धोनी के चुने जाने की उम्मीद नहीं थी और टीम मानेश्मेंट ने यूबा रिशपपंद को चुन कर एक दम सही फैसला लिया है इंटरनाशनल क्रिकेट में 38 बरस के दोनी के भविश्चे को ली कर काफी अटकले लगाए जा रही है गांगुली ने कहा मुझे नहीं लगता था रक्षिन अफ्रीका के खलाब श्रिंकला के लिए उनका चायन होगा वेस्ट इंडीस के खलाब T20 श्रिंकला से भी संकीत मिल गया कि पंद को और मौके देने चाहिए यही सही है क्योंकि जब धोनी भी यूबा थे तब उन्हें मौके मिरे थे गांगुली ने ये भी कहा कि पंद की तोलना धोनी से नहीं की जाने चाहिए उन्हें कहा वो MS धूनी नहीं है और ना ही अगले 3-4 साल मी बन जाएंगे धूनी को दा MS धूनी बननी मी 15 साल लगी वो भारती क्रिकेट की खास जमात का हिस्सा है धूनी के मसले से कोहली कोने पतना होगा गाहूली ने हाला की कहा कि ये पेचीता स्तिती है जिससे कप्तान MS धूनी को निपतना होगा उन्होंने कहा कि विराट की भूमिका काफी एहम है ये कहना मुश्किल है कि उसकी धूनी से क्या अपिक्षाए है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि धूनी के सन्याज को लेकर अटकल बाजी होनी चाहिए मुझे नहीं पता कि धूनी और टीम मैनेजमेंट और सेलेक्टर्स के बीच क्या बात हुई है और इस तरह के बाचीस से थोड़ा दूर हूँ उन्होंने का कि हर क्रिकेटर के जीवन में ऐसा पलाता है हर खिलाडी के जीवन में मारा डोना, सेंपरास, तेंदूलकर और अब धूनी आप उस सुम्र में पहुंच जाते हैं कि ऐसी स्थितियाती है अगर विराट और टीम मैनेजमेंट को लगता है कि धूनी वापस आकर खिल सकते हैं तो वो खिलेंगे, अगर उन्हें लगता है कि अब आगे बढ़नी का समय है तो वो आगे जाएंगे, हाला कि इसमें सेलेक्टर्स के एहम भूमी का होगी विराट पॉली भारत के सबसे सफर्टेस्ट कप्तान बनने की मुआने पर है अगर वो वेस्ट इंडीस के खलाब जमैका टेस्ट जीत जाते हैं तो वो उनके नाम 28 टेस्ट जीत हो जाएगी और वो MS दोनी से आगे निकल जाएंगे